मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल बटन पर क्लिक कीजिए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम देखेंगे कि कपड़े के ऊपर से पेन, स्केच पेन और मार्कर का दाग कैसे निकाल सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास एक टी शर्ट है जिसके ऊपर ऑलरेडी एक स्केच पेन का दाग लगा हुआ है। अब इस मार्कर से मैं इस टी शर्ट पे कुछ लिखूंगी। मेरे पास ये बॉल पेन है, मैं इससे भी टी शर्ट के ऊपर कुछ मार्क करूंगी और ये तीनों के मार्क हम इजीली कैसे निकाल सकते हैं ये हम देखेंगे। पेन के मार्क निकालने के लिए मैंने लिया है नेल पॉलिश रिमूवर, जिसे थिनर भी कहा जाता है, और थोड़ा सा कॉटन। ये प्रोसेस करने से पहले मैंने एक नैपकिन लिया है, ये जहाँ पे ये तीनों दाग है उसके नीचे मैं रखूँगी। इससे क्या होगा कि ये स्टेन नीचे की साइड तक नहीं जाएगा। अब मैंने थोड़े से कॉटन पे ये नेल पेंट रिमूवर लिया है और जहाँ पे ये पेन का मार्क था वहाँ पे हम रब करेंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है रबिंग अल्कोहल, जिसे स्पिरिट भी कहा जाता है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर में आपको इजीली मिल जाएगा। तो ये स्पिरिट हमें थोड़ा सा कॉटन पे लेना है और जहाँ पे मार्कर और स्केच पेन के मार्क हो वहाँ पे रब करना है। अगर कपड़े के ऊपर का दाग बहुत ही पुराना हो तो ये प्रोसेस आप दो तीन बार करके ये दाग निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो दाग था वो काफ़ी कम हो गया है। अब मैंने लिया है थोड़ा सा गर्म पानी और इस गर्म पानी में मैं एक टेबलस्पून लिक्विड डिटर्जेंट डालूंगी और मिक्स करूंगी। और जहाँ पे ये मार्क है वो साइड हम ये पानी में भिगो के रखेंगे कम से कम दस मिनट के लिए।
दस मिनट हो गए हैं, हम चेक करेंगे। ये देखिए, जहाँ पे भी ये मार्क थे वो सब मार्क चले गए हैं। अब मैं इसे नॉर्मल पानी से धो के सुखाऊंगी और सूखने के बाद हम देखेंगे कि ये कैसा दिखेगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि जो भी मार्क थे वो सब चले गए हैं और ये शर्ट पहले जैसा नया हो गया है। अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही नए नए टिप्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।